तो आज आपके लिए साइंस का आपका बहुत की एक मस्त चैप्टर लेका हूं इंप्रूब्मेंट इंट्रोडक्शन पहले आपको बता हूं तो यह ऐसा बताता है कि हम जान देवाइड क्या हो रहा है पॉपुलेशन की वज़े साब सोच रहे है अभी तो इन शॉट आप देखो अगर आप हर फाई यह तेन यह में देखो तो आप देखो कि इंडिया में तो होई रही बहुत पर वर्ल्ड लेवल पे भी तो साथ साथ में क्या लैंड इंक्रीज हो रही जिसकी वज़े से मतलब पर जितने लोग बढ़ेगे उनकी फूद बढ़ेगी तो वह सैटिस्वाइब तो उनकी डिमांड कंपलेट करने तो अब इसका सॉल्यूशन क्या इसका सॉल्यूशन एक ही है कि हम जो लैंड है हमारे पास उसमें क्रॉप को इंप्रू करें यह हायर करें ताकि यह सैटिस् इसका तो उसके रिगार्डिंगे पूरा चैप्टर उसके लिए हम बात करेंगे तो इसको कैसे इंक्रीस कर सकते तो इसमें कुछ-कुछ यहां पर सॉल्यूशन में बताता हूं जैसे के सोचों के एक फार्म है यह इतना साथ अब यहां पर पहले इतने-इतने क्रॉप किये जाते हैं अब यह इतने-इतने क्रॉप जदी जो इतने हो रहते हैं अब अगर हम हायर यहल्ड करते हैं कोई टेक्निक जो हम पढ़ने वाले तो अब क्रॉप इतने यहल्ड हो नहीं है और उसमें उसके टॉलनेस इटने इनकीरीज ओंटने उसमें ग्रेंट जो भी आमने ग्रोघ क्या हूं थो इक सॉल्यूशन यह दूसरा जनेरल यह मैं एंपना एक लिए जो तो आप लोग को पुरा ग्रोव कर देते हैं तो इसको प्रॉपर न्यूट्रियन मिल पाए वह प्लाइट को इस रिए उतनी स्पेस वड़ते हैं कि उसको सुनलाइट वाटर और जो मैंट्यूर या फटिल आपको प्रॉपर पैस लेजगा पूरते हैं पर इसके ऑपोजिट अब बीच वाली जगह में ऐसे नुशरे उससे और नेचर वाले क्रॉप को यड कर सकते हैं यह दूसरा हुआ फिर हाइब्रेडाइजेशन है अब लाइस्टोप में भी और प्रॉप में भी थीक है वह था हुता है कि बैट और क्वालिटी के जो नेक्स जन्रेशन मिलती है और पास मिलती है तो प्लांटों के ऐसे सीट साथ है और एनिमल में ऐसे क्रोस ब्रेडिंग किया जाता है तो जिसे वह है रेल्ड वाले मिलते हैं तो यह सब थोड़ा सजेशन नहीं अब चैप्टा शुरू करते हम इंप्रूमेंटिंग क्रॉप्यार्स के में तीन पॉइंट मेहनत कि हां इसमें हम एक साथ ज्यादा ग्रूब करेंगे अच्छी वाला हायर सब और फिर उसको प्रोटेक्टी ना करें कोई अनिमल से या वेदर से तो फिर क्या होगा सब वेस्ट तो इसी लिए यह तीनों चीज़ इंपोटेंट है इसको मैनेजमेंट भी सकते प्रोड आपको बता हो जैसे हमें ने सब्सक्राइब से जितने बी उरत की दालों जो भी है सारे उसमें से हमें फ्रोटिंस मिलते हैं और वेजीटेबल से मिनरल्स और विकामेंस एक क्रॉप बशांद आप एक ही क्रॉप करते हैं कि यहाँ है यहां इसलिए कर रहा हूं कि क्रॉप जबते हो साथे जो खरने जो वाद करने वाले हैं उसके लिए यह था पर क्या होता है कि इसके instructions के लिए कर सकते हो गयए है तो उसके लिए यहां पर वैराइटी करते रहें जरूरी या तो इस हिसाब से करो इंडर क्रॉपिंग की पैटन से या फिर आप क्रॉप रोटेंट करो प्रोटेशन ठीक है तो यह चीजे जरूरी है तो यह अब यहां पर इसके कुछ फैक्टर्स देखते हैं कि यह इतने में इन फैक्टर से क्रॉप वाराइटी इंप्रोमेंट तो फैक्टर के पहले मैं लीस्ट पता देता हूं कि एक फारेल इंप्रूमेंट वालिटी बायोटी के बायोटी रेजिस्टेंश चेंज इन मैचुरेटी डिरेशन वायरेट अधिटिटी डिजारेबल एग्रोनोमिक ट है इंप्रूट कॉलिटी अब जैसे फूरेजमपल फार्म है मेरे पास नहीं है घर सबस्का अब उसमें मैं अपर सारे कॉछ ऐसे जैसे पूरे पहलने मैं वीट का तो जब उसको हर्वेस्ट खरता हूं काफी सारे दाने इस पर नहीं आप च्छोटे यह खराब निकलता है क चीजें के इंप्रूडिक होना चाहिए आप उसके लिए अच्छे सीड यूज करो अच्छा इरिकेशन उसब दो तो वह इंप्रूड क्वालेटी का बनेगा बाइटिक आपको बाइटिक नहीं है यह सबसे आपके क्रॉप को बचना जरूरी है वरना वह आपका पूरा क्रॉ तो फिर ऐसा इसका एकी solution नहीं है कि पेस्टीशाइड उसके और भी है काफी सारे हैं उसके solution ला सकते हो जिससे आप इसको बचा सकते हो एक तो उससे कैसे मतलब रेंड वीन्ड सनलाइट जाला वह सबसे से बचाने के लिए भी आपके पास उसके solution होने चाहिए आप ऐसा कुछ कुछ लोग आप क्या करते हैं ग्रीन हाउस जैसा वह बनाते हैं उसके अंदर क्रॉप करते हैं ठीक हैं ओर्गनिक फार्मिंग जिसको बोलते तो जिसके वैसे क्या सनलाइट रेंड विंड यह सबसे उ सब्सक्राइब कर सकते हैं जल्दी करने के लिए जैसे मैं नहीं आप बता हाइब्रीड से चीज़े मैंनियर या फर्टिलाइजर को यूज करें कर सकते हैं वाइडर एडिप्टिबिलिटी आपके क्रॉप की वाइडर एडिप्टिबिलिटी जीतनी होगी वह उतना होगी तो हम ऐसे कोई भी सिच्वेशन में सर्वाइव कर जाएगा फिर वह कोरोना वाइरस हो स्वाइन फ्ल्यू कोई भी मतलब ठंडी हो गर्मी हो कोई भी सिच्वेशन तो वैसा ही क्रॉप में भी होना चाहिए तो अगर वाइडर एडिप्टिबिलिटी वाला आपको क् अतने ही लेंड में कम मिलेगा तोनेस में उसमें ज्यादा प्रोड़क्ट मिलेगी तो यह जो है एक डिजारेबल करेक्टिस्टिक और भी हो सकती है जैसे जल्दी ग्रोजाए ठीक है तीसरी बात यह जो है उसकी अड़ाप्टिबिलिट डिवाइडरों मलब यह इसके जो म प्रोड़क्शन मेनेजमेन मनलब अभी उसमें मैं समझाओ तो फार्मर सब टाइप की होते हैं हर एक कंट्री में इंडिया की बात है इंडिया कंट्री है साथ साथ में आपको एक चीज़ बहुत इंपोर्टन बता दू के 25 प्रसंट ही फार्मिंग लेंड है मतलब जिसमें क्रॉप ग्रोव कर सकते हैं इंडिया में उसमें भी 1955-2010 तक हमने काफी इंक्रीस किया एक बीच में एक दोड़ था सेवेंटीजेश का जिसमें तो कितना एल्ड हुआ उसको ग्रीन इवोल्यूशन बोला जाता है तो यह जो है यह हमने काफी इंक्रीस किया है क्रॉप ये वह भी इंडियन फार्मर से ट्रेडिशनल में अब भी पीछले पांच या दस साल में बोल सकते हैं कि हम मौडरन एक्विपमेंट्स यूज कर रहे हैं पर पहले असा नहीं था से तीस साल पहले की बात करूं तब भी ग्रीन रिपोल्यूशन हो था और तब भी हमने ट्रेड न्यूट्रियंट मैंजमेंट की तो nos management जो है वह इतना जरूरी है क्योंकि crop production में अलग लग याद की फार्मर होते है कुछ फूर होते कुछ थोड़े बहुत मेडिय कुछ रीच होते किसी कवास्टा लेंड होता किसी कवास काफी बड़ा कुछ ठ्रेक्टर और नय नय अभी हम जो सब में कॉमन लगता है वह दिखते हैं न्यूट्रियंट मैनेज्मेंट तो हरे क्रॉप को चाहिए और वह हर एक यह मैनेज कर सकता है फिर वह पूर फार्मन हो या फिर रीच फार्मन तो जैसे कि न्यूट्रियंट तीन जगह से मिलते हैं कोई भी क्रॉप को अब यह तीनों जगह से उसको न्यूट्रियंट में एर और वाटर तो हमें देखना नहीं पड़ेगा लग इर से उसको कार्बन ऑक्सिजन मिलेगे कार्बन इसलिए मिला कार्बन डायवक्सिल लेते हैं तो इससाब से कार्बन उसके अंदर आते और जो फूड मॉलेक्यल बन जरूरी है उसमें से यह मिम्रां सब्सक्राइब ऑफ की न्यूट्रियंट मिलताा है एक मिलता है मैजर में जो में enhance जो है तो प्लांट को चाहिए जिसलिए वह में जो प्लांट के मेजर न्यूट्रियंट जो चाहिए उसको और माइक्र न्यूट्रियंट में चाहिए तो मैंने बता है कि तो मैंनेज कर सकते हैं पहली बार यह तो मैंनेज करी सकते हैं कि इरिगेशन कोई भी टेक्निक से या रीवर से रिवर लिफ्टिक से डाले या फिर कैनल से डाले या गवर्मेंट का आता हो उसके पास पानी तो उसे तरह से कर सकता है तो तो निचरल को तो होती ही है उसमें थोड़े बहुत न्यूट्रियंट पर वह अच्छे यह तो मैंन कि और उनको पता चले कि इसलिए काफी अच्छी सिस्टम बना के रिख टॉल फरी नंबर बना के रखा है काफी-काफी विलेज या तालूगा के पास अपनी ऑफिस बना के रखी है जो पार्मर्स को हैल करती और सजेस्ट करती और फ्री में देती भी है फर्टिलाइजर्स और यह चीज़ें जो है वह ज़रूरी है कि यहां पर लोग भी इस यहां पर डाले फर्टिलाइजर जो है उसका युज एक्स नहीं करना चाहिए यह एम नेक्स टॉपिक में देखने वाले नेक्स्यूडियो में मैं इलो फर्टिलाइजर जब डिफरेंस देखें तब तक तो म तो यह हो गया हमारा आज का पूरा अभी इसका और एक पार आएगा जिसमें इसके आगे के जो भी टॉपिक है वह देखेंगे क्योंकि अभी तो न्यूट्रेंट मेनेजमेंट तक ही देखा है फिर उसके मैनियर वर्टिलाइजर का डिफरेंस और उसके बाद जो दूसरी ची एया बाइ бы बाइ कया जो एТा लुटो पार आटिक है झाल यहां दो एक कि तूस्त चूस समय जो आबे ऊ contribution